Hello friends, welcome to our classes में एक बार उपेंद्र पांडे का। इसमें जैसा कि आप लोग को industrial engineering mechanical six semester के chepter-8 industrial safety के बारे में बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप लोग को नेक्स्ट लेक्चर्स में कुछ टॉपिक मिलते थे। आज का टॉपिक है अग्नि निवारण क्या होता है, अग्नि त्रिकोण क्या होता है, आग से बचने के सुरक्षा नियम क्या होते हैं और अग्निशमन उपस्कार क्या होता है, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप देखने वाले हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग को स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, अग्नि निवारण तथा अग्निशमन उपकरण तथा उनकी विधियाँ, यानी fire prevention of and fire fighting equipment and method, यानी हम कह सकते हैं अग्नि निवारण और अग्निशमन उपकरण क्या होता है। एक प्रकार से हम किसी भी आग लगने वाले आग की जगह पर बुताने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। तो कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं, तो सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं, ठीक, आग को बुझाने के लिए। ठीक, वहाँ पे एक सिलेंडर टाइप में होता है, जैसा कि आप लोग को देखे ही होंगे, सिलेंडर टाइप में होता है और सिलेंडर टाइप में क्या होता है, कुछ गैसें भरी होती हैं, उनको एक प्रकार से आग को बुझाने के लिए हम प्रयोग करते हैं, ठीक। और पानी वगैरह तो हो ही था ही है। तो यहाँ पे हम डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है, औद्योगिक दृष्टिकोण से अग्नि निवारण एवं अग्नि सुरक्षा विज्ञान के मुख्य तीन लक्ष्य होते हैं। तो इनमें कौन कौन से लक्ष्य होते हैं, तो फर्स्ट आता है संक्रियता की निरंतरता, यानी हम कह सकते हैं जो एक प्रकार से संक्रियाएं की जा रही हैं या फिर पानी का या फिर छिड़काव का, तो उन एक प्रकार से निरंतरताएं एक प्रकार से विधिवत सही रूप से चलती रहे। संपत्ति की सुरक्षा, अगर सही संपत्ति रखी गई, यानी एक प्रकार से कहीं भी एक प्रकार से हम कह सकते हैं कुछ ज़्यादा भीड़ भाड़ में मत किया जाए या फिर कहीं किसी भी सामान को ज़्यादा इकट्ठा मत किया जाए, संपत्ति की एक प्रकार से सुरक्षित रूप से रखा जाए, ठीक, तो वहाँ पे ऐसी चीज़ें, ऐसी अग्नि निवारण यानी अग्नि लगने की संभावना नहीं होती है। नेक्स्ट आता है तो जीवन सुरक्षा, ठीक, उनके अंतर्गत जीवन सुरक्षा भी आ जाता है। नेक्स्ट आता है तो अग्नि त्रिकोण। अग्नि त्रिकोण का मतलब क्या होता है, जैसा कि आप यहाँ पे फिगर के माध्यम से देखेंगे तो ये ऑक्सीजन हो गया और ये फ्यूल हो गया और ये इंडक्शन टेम्परेचर हो गया, यानी जो ताप को मापता है ये ऑक्सीजन हो गया और ये फ्यूल हो गया। एक प्रकार से तीनों क्या होता है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि तीनों आपस में क्या होता है, समानुपाती के रूप में होता है, ठीक, यानी बराबर बराबर रहते हैं, तब उनके माध्यम से किसी प्रकार से आग लगाई जा सकती है। और इन्हीं तीनों के निवारण से यानी ऑक्सीजन के माध्यम से हम बुता भी सकते हैं, ऑक्सीजन के माध्यम से हम जला भी सकते हैं, ठीक, यानी उन्हीं के माध्यम से। यहाँ पर डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है, अग्नि सुरक्षा अग्नि त्रिकोण पर आधारित होता है। अग्नि सुरक्षा किस पर आधारित होता है, तो अग्नि त्रिकोण पर आधारित होता है। ईंधन, ऑक्सीजन और प्रज्वलन का नियंत्रित करता है, यानी जो ईंधन हो गया और ऑक्सीजन हो गया, ठीक, यानी उष्मा हो गई, ठीक, और ईंधन की जो यानी एक प्रकार से जो फ्यूल हो गया और ऑक्सीजन हो गया, उसको प्रज्वलन को यानी उष्मा को क्या करता है, नियंत्रित करता है। कौन नियंत्रित करता है, तो सी ओ टू यानी ऑक्सीजन भी नियंत्रित करता है। अग्नि से सुरक्षा के लिए मानक सुरक्षा उपकरण का उपयोग किया जाता है, यानी अग्नि से सुरक्षा के लिए किसका प्रयोग करता है, तो मानक सुरक्षा का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक। नेक्स्ट आगे बताता है कि त्वरित सुरक्षा प्रणाली के डिजाइन कई चरणों पर आधारित है, यानी हम कह सकते हैं इनके जो चरण होते हैं इनकी डिजाइन किस प्रकार से गई है, यानी विभिन्न प्रकार की इनकी डिजाइन की गई है। तो कौन कौन सी डिजाइन है, यानी चरण फर्स्ट अग्नि निवारण, यानी अग्नि को एक प्रकार से बुझाने के लिए या फिर एक प्रकार से हम कह सकते हैं उनको सही रूप से दिखाने के लिए। तो यह फर्स्ट कौन सा आता है, स्पार्क हो गया, स्मोक हो गया, फ्लूम हो गया, संसूचन तंत्र हो गया, ठीक। इनके माध्यम से क्या होता है, अग्नि को निवारण किया जाता है। नेक्स्ट आता है तो रेखीय तापमान संसूचन तंत्र हो गया, इनके माध्यम से भी इनका अग्नि को निवारण किया जा सकता है। दहन गैस हो गई, संसूचन तंत्र हो गया, इनके कारण भी। उत्सर्जन प्रबोधन हो गया, इनके कारण भी इनकी सभी चीज़ों गैस, गैस का निवारण किया जाता है। दूसरा चरण क्या कहता है, दूसरा चरण जैसा कि आप लोगों को अग्नि सुरक्षा, यानी हम कह सकते हैं अग्नि की सुरक्षा के लिए हम कौन सा निवारण किए हैं अग्नि के, तो यानी कौन कौन से होते हैं, तो पानी का छिड़काव तथा जल निकास, यानी हम कह सकते हैं अगर कहीं भी जल आग लग गई तो यानी जल से भी निकाल यानी बुताया भी जा सकता है। नेक्स्ट आता है वाटर मिस्ट प्रणाली, जो वाटर मिस्ट होती है उनके अंतर्गत भी किया जा सकता है, झाग के माध्यम से किया जा सकता है, सूखा रसायन के माध्यम से किया जाता है। यानी अग्नि को सुरक्षा करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, इन चार चीज़ों का प्रयोग कर लिया जाता है। तीसरा चरण में क्या कहता है कि यानी विस्फोट सुरक्षा। विस्फोट सुरक्षा क्या होता है, डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे, विस्फोट सुरक्षा तंत्र को विनाशकारी विस्फोट को रोकने के लिए अभिकल्पित किया जाता है। यानी हम कह सकते हैं तीन चरण होते हैं। फर्स्ट में क्या होता है उसका निवारण, सेकंड में क्या होता है उसका सुरक्षा, थर्ड में आता है विस्फोट सुरक्षा, ठीक। ये तीनों क्या होते हैं अग्नि त्रिकोण के एक प्रकार से एक प्रकार से हम कह सकते हैं इनका उपयोग मानक सुरक्षाओं के लिए उपयोग किया जाता है और ये इनके कारण हम कह सकते हैं अग्नि का निवारण भी कर सकता है, ठीक। नेक्स्ट आता है तो आग से बचने की सुरक्षा नियम, यानी कौन कौन से सुरक्षा नियम आते हैं, तो फर्स्ट देखेंगे भंडारण का स्थल उष्मा प्रक्रिया को कक्ष और भट्टी में दूर होना चाहिए, यानी जो भंडारण स्थल हो गया, ठीक, और प्रक्रिया कक्ष है, यानी हम कह सकते हैं जहाँ पर भंडार स्टोरेज किया गया है और जहाँ पे फैक्ट्री चल रही है, इन चीज़ों के बीच में यानी कुछ ना कुछ ज़्यादा गैपिंग होनी चाहिए, ठीक। यानी हम कह सकते हैं फैक्ट्री आपकी यहाँ लगी है तो यहाँ से आपका दो से ढाई या दो से पाँच किलोमीटर, यानी दो किलोमीटर तो ज़्यादा हो गया, पाँच किलोमीटर ज़्यादा हो गया, लगभग एक किलोमीटर से एक किलोमीटर या फिर पाँच सौ मीटर से ज़्यादा, ठीक, इनकी दोनों की दूरी की डिस्टेंस होनी चाहिए, ठीक। यानी हम कह सकते हैं फैक्ट्री का और गोडाउन का, ठीक, यानी से भंडारण का, ठीक, ये इसके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट आता है इन स्थलों पर खा आग खतरा बीड़ी सिगरेट या पीछे हुए संचित चिन्ह का पट्टे लगा होना चाहिए। यानी हम कह सकते हैं कि जहाँ पे फैक्ट्री लग रही है, अग्निशामन निवारण हो रहा है, यानी अग्नि के संबंधित कुछ कार्य किया जा रहा है तो वहाँ पे, या फिर गैस से संबंधित कुछ कार्य किया जा रहा है तो वहाँ पे क्या होता है, जैसा कि आप लोग को बीड़ी हो गया, सिगरेट हो गया, इन सभी चीज़ों को एक प्रकार से हानिकारक होता है। इन सभी चीज़ों को उस जगह पे रोकने के लिए उनका जो चिन्ह बनाया गया है वहाँ पे एक प्रकार से संकेत दिखाना चाहिए, ठीक। ये सब क्या होते हैं, आग से बचना के सुरक्षा के नियम होते हैं। नेक्स्ट आता है अग्निशमन उपस्कार क्या होता है। उपस्कार का मतलब क्या होता है कि जैसा कि आप लोग को हम कह सकते हैं उनको रोकने के या फिर एक प्रकार से हम अपनी सुरक्षा करने के लिए इक्विपमेंट बोलते हैं जिसे, ठीक, वो उपस्कार होता है। यहाँ पे कौन कौन से होते हैं? अग्निशामक। अग्निशामक एक प्रकार से हम कह सकते हैं लेयर होती है, ठीक, वहाँ पे बुझाने के लिए एक प्रकार से हम मनुष्यों को यानी श्रमिक हो गया, उनको पहनने के लिए एक प्रकार से अगर वो अग्निशामक पढ़ पहन लिया जाता है, सूट एक प्रकार से कोट के माध्यम से होता है, उनको पहन लिया जाता है तो कहीं भी आप लोग को लॉग लगने की संभावना नहीं होती। नेक्स्ट आता है अग्निशूट। अग्निशूट भी आता है उसी बात से। अग्नि स्प्रिंकलर होता है, ठीक, आग बुझाने वाली पानी होने चाहिए, सुरक्षात्मक जूते होने चाहिए, सुरक्षात्मक कपड़े होने चाहिए। इन सभी चीज़ों क्या होते हैं, अग्निशमन उपस्कार के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक। I hope guys यहाँ पे अग्निशमन उपस्कार। नेक्स्ट आता है सुरक्षा एवं उत्पादकता। सुरक्षा उत्पादकता क्या होते हैं, हम कह सकते हैं आप लोग को यहाँ पे बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है उत्पादकता और उत्पाद। उत्पादकता और उत्पादक क्या होता है यहाँ पे हम देखेंगे। पहले हम सुरक्षा एवं उत्पादकता क्या होती है इसके बारे में देखेंगे। तो यहाँ पे डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे। उत्पादकता उत्पादन तंत्र की दक्षता को प्रदर्शित करता है। बिना अतिरिक्त धन खर्च किए उत्पादन की वृद्धि करना ही उत्पादकता कहलाती है। यानी हम कह सकते हैं उत्पादकता क्या होती है कि एक प्रकार से हम कह सकते हैं बिना अतिरिक्त, यानी कोई भी लागत ना लगाई गया, ठीक, बिना भी कोई भी लागत ना लगाया जाए, यानी हम कह सकते हैं किसी भी प्रोडक्ट को बनाया जाए वो खुद ही अपने रूप में, यानी अपने ही आकार में, एक प्रकार से हम कह सकते हैं अपने खुद से निर्मित किया गया ही कार्य क्या कहलाता है, प्रोडक्टिविटी कहलाता है, यानी उत्पादकता कहलाती है। यहाँ पे फार्मूला क्या होता है, उत्पादकता is equal output upon input, ठीक, जो हमें दें और इनपुट के रूप में वही हमें क्या हो प्राप्त हो आउटपुट के रूप में, वो क्या कहलाता है, आपका उत्पादकता कहलाता है, ठीक। I hope guys यहाँ पे उत्पादकता एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। और उत्पाद और उत्पादकता क्या होती है, उत्पादकता हम कह सकते हैं कि बिना धन लगाए हुए, बिना अतिरिक्त धन खर्च किए उत्पादन में वृद्धि करना ही क्या कहलाता है, उत्पादकता कहलाती है। और उत्पादक में क्या होता है कि हम किसी भी चीज़ को अपने हाथों से ना करके बिना एक प्रकार से किसी श्रमिक के द्वारा या फिर लेबर के द्वारा, एक प्रकार से मशीन के द्वारा किसी भी प्रोडक्ट को बनाया गया ही क्या कहलाता है, उत्पादक कहलाता है, ठीक। उत्पादकता और उत्पादक मोस्ट इंपॉर्टेंट है industrial Engineering के सिलेबस में, ठीक। तो I hope guys यहाँ पे सुरक्षा एवं उत्पादकता क्या होता है, अग्निशमन उपस्कार क्या होता है, आग से बचने की सुरक्षा नियम क्या होते हैं, और अग्नि त्रिकोण क्या होता है, अग्नि निवारण तथा अग्निशमन उपकरण क्या होता है, इनके बारे में एकदम ईजी ढंग से समझ में आया होगा। तो गाइस आप लोग को chepter-8 ये होता है समाप्त, यानी इस industrial Engineering का सिलेबस होता है पूरा समाप्त। अब आपको नेक्स्ट क्लासेस में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लेक्चर्स मिलने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे क्या करना है कि आप लोग को अगर पीडीएफ किसी भी सब्जेक्ट की चाहिए तो मुझे कांटेक्ट कीजिए। मेरा नंबर है nine seven two one seven eight four seven zero. इस पर कांटेक्ट कीजिए और अपना पेमेंट कर दीजिए। जैसा कि आप लोग को पेमेंट बता दिया गया है, कई लेक्चर्सों में मैंने बताया, ठीक, वहाँ पे अपना पेमेंट कर दीजिए और पेमेंट करने के बाद जस्ट आप अपना पीडीएफ ले लीजिए, वहाँ से पढ़ाई कीजिए। क्योंकि हो सकता है कि अगर गाइज अगर पीडीएफ से नहीं पढ़ेंगे या फिर अगर आप लोग टेन ईयर वगैरह ले लीजिए, टेन ईयर वगैरह में क्या होता है, टेन ईयर्स के माध्यम से बताया गया। टेन ईयर्स के माध्यम से उतना भी टाइम नहीं है कि आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है, यानी जो आपके सिलेबस में है वो गाइज पढ़ना है आपको, ठीक। तो नोट्स में जो भी है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाया गया है। अगर आपको वहाँ पे अभी पीडीएफ का दाम नहीं समझ में आया, यानी पीडीएफ का मूल्य नहीं समझ में आएगा, तो एग्ज़ाम में पहले वाले एग्ज़ाम में अगर आप एक पीडीएफ लेके देख लीजिए, पहले वाले एक पीडीएफ में यानी पहले वाले एग्ज़ाम में आपको पता लग जाएगा कि मैंने पीडीएफ लेकर सही किया या फिर गलत किया। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छे लगे हो, चैनल पर नए हो, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।